चलिए क्विकली बढ़ते हैं इस लिस्ट के फर्स्ट ANDROID ऐप की तरफ, जिसका नेम है एनफोर्स डोज। जब आप इस ऐप को ओपन करेंगे फर्स्ट टाइम आपको रूट परमिशन डायरेक्टली ग्रांट करना पड़ेगा, तभी आप इसे यूज़ कर पाएंगे। अब डोज का मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे ही आपके डिवाइस का आप स्क्रीन टर्न ऑफ करेंगे, जो आपका डिवाइस है उसमें डोज मोड एक्टिवेट हो जाएगा, यानी कि स्लीप मोड आप इन अदर वर्ड्स बोल सकते हैं। काफ़ी एक्चुअली में इसमें ऑप्शंस देखने को मिलते हैं आपको। होगा क्या, बैटरी बैकअप के लिए one of the best apps हो सकता है। जब आप इसमें डोज को इनेबल करेंगे तो जैसे बैकग्राउंड में आप जब अपने डिवाइस का स्क्रीन ऑफ करेंगे, लॉक स्क्रीन में जाएंगे, तो कुछ प्रोसेसेस जो हैं वो बैकग्राउंड में शट डाउन हो जाएंगे, जिससे क्या होगा, आप अपने डिवाइस में देखेंगे कि सर्विसेज रन नहीं कर रही हैं, तो विच मीन्स बैटरी जो है वो काफ़ी हद तक सेव ऑटोमेटिकली होगी। एवरीथिंग हैज़ सम डिसएडवांटेजेस, तो इसमें भी एक डिसएडवांटेज है कि अगर आप देखेंगे बैकग्राउंड में अगर आप उन ऐप्स को, यानी कि जो डोज मोड इनेबल्ड होगा तो ऐप्स काम नहीं करेंगे, बट ऐसा नहीं है कॉल्स वगैरह आएंगी वो सब चीज़ें काम करेंगी। तो बैटरी बैकअप को सेव करने के लिए स्टिल अच्छा है हो सकता है, लेकिन कॉन्फ़िगर करने के लिए ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शंस इसमें आपको देखने को मिलेंगे। जब आप इसे इंस्टॉल करेंगे you get to know better. Second one जो हमें इस लिस्ट में देखने को मिलेगा उसका नेम है यहाँ पर बैटरी चार्ज लिमिटर। ये भी एक बहुत ज़्यादा यूज़फुल ANDROID ऐप हो सकता है आपके rooted android डिवाइसेस के लिए। कुछ कुछ अगर आप एक custom ROM device, custom ROM use करें अपने डिवाइस में, तो वहाँ पर तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है कि आप चार्ज लिमिट को सेट कर सकते हैं। कुछ कुछ ओ ई एम्स में भी ये चीज़ अवेलेबल है, लेकिन, लेकिन अभी भी काफ़ी सारे ANDROID डिवाइसेस है जहाँ पर ये चीज़ अवेलेबल नहीं है कि आप अपने डिवाइस में बैटरी चार्ज की एक लिमिट सेट नहीं कर सकते, लेकिन आफ्टर रूट आप ईजिली कर पाएंगे। सिर्फ इतना नहीं है, यहाँ पर आपको और भी ऑप्शंस देखने मिलते हैं। पर्टिकुलर लिमिट सेट कर सकते हैं आप। मोस्टली आपको पता होगा 80% देखने को मिलता है या 90%। यहाँ पर ऐसा नहीं है आप पर्टिकुलर लिमिट सेट कर सकते हो, उससे ऊपर चार्ज नहीं होगा आपका डिवाइस का बैटरी। और आप यहाँ पर वोल्टेज को भी अपने हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं, कितने वोल्टेज का करंट आप अपने डिवाइस में, अपने बैटरी में इनेबल करना चाहेंगे, कितना नहीं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ऐप हो सकता है, अगर आपको नहीं पता कि आप क्या कर रहे हैं तो आई विल रिकमेंड को कि आप इसे यूज़ मत कीजिए। लेकिन अगर आपको पता है कि कैसे इसको बाईपास करना है, कैसे यूज़ करना है, तो डेफिनेटली rooted android डिवाइसेस के लिए कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो ये ट्राई आप ज़रूर कर सकते हैं। इस लिस्ट का last but not the least, the app name is button mapper. अब बटन मैपर के नेम से आप जान गए कि आप बटन्स को मैप कर सकते हैं अपने हिसाब से, कस्टम टास्क यहाँ पर दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल लॉन्ग प्रेस, अब मैंने यहाँ पर वॉल्यूम अप को चूज़ किया, लॉन्ग प्रेस को चूज़ किया, काफ़ी सारे एक्शंस हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, आप किसी को भी चूज़ कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर चूज़ किया स्क्रीनशॉट को। अब मैं वॉल्यूम अप को अगर लॉन्ग प्रेस करूँगा तो मेरे जो डिवाइस में स्क्रीनशॉट लिया जाएगा। अब ये चीज़ एक्चुअली में काफ़ी अमेजिंग है। स्क्रीनशॉट तो मैं आपको एज एन एग्जांपल बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। Same thing goes for volume down. अगर आप वॉल्यूम डाउन वाला बटन चूज़ करेंगे तो वहाँ पर भी आपके पास काफ़ी सारे एक्शंस अवेलेबल हैं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जो कि आपने वॉल्यूम अप से ऑलरेडी कर लिया। रिसेंट पैनल को ओपन कर सकते हैं और सिर्फ एक्शंस नहीं, अगर आप चाहें तो किसी ऐप को भी ओपन कर सकते हैं। लाइक मेरे पास जितने भी ऐप्स अवेलेबल हैं मैं उनमें से किसी भी ऐप को ओपन कर सकता हूँ। सो फॉर एग्जांपल अगर मुझे यहाँ पर ड्रॉइडिफाई को इनेबल करना है तो मैं क्या करूँगा, वॉल्यूम जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कर दिया है, अब चलेंगे वॉल्यूम डाउन वाले ऑप्शन में लॉन्ग प्रेस करेंगे। जैसे मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा ऐप ओपन हो जाएगा।
तो इस तरह से आप अपने डिवाइस में काफ़ी सारी चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हैं। ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल हैं, जब आप जाएंगे एक्सप्लोर करेंगे और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी आपको। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.